आपका स्वागत है और आज का जो बड़ा सवाल है वो यह है Moto G72 का एक user experience में आपको देना चाहता हूँ इसकी unboxing क्योंकि पहले भी हो चुकी है ऐसा आपको box मिलता है और इसके box पर तो rate बहुत ज़्यादा लिखा है पट मुझे हासिल हुआ है 14,298 रुपे में 15,000 रुपे में आप इसको बिना किसी credit card की ले सकते है पर अगर आप credit card का फाइदा उठाना चाहते है तो आपको साड़े 700 रुपे या साड़े 200 रुपे या कई बार 1500 रुपे तक का भी discount मिल जाता है अब है वजा इसको लीजिएगा क्यों तो 15,000 के नीचे आते हैं इस phone का बोल बाला और बढ़ गया और इसको और लोग ने ले लग गए क्यों क्योंकि 15,000 में ये best features आपको देता है features की बाद बाद में करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूँ ये phone 4G नहीं है तो अगर आपको 5G ही चाहिए तो ये video आपके लिए नहीं है बढ़ आपको कोई फरक नहीं पड़ता 4G 5G से अगर आपको पता है कि 5G 4G क्या पंगा है क्या नहीं है अब आप करते हैं मैंने ये phone क्यों खरीदा मैंने ये phone इसलिए खरीदा क्योंभी मैं 70,000 का Apple नहीं खरीदना चाहता था जो काम 12,000 में होता है वो 70,000 में क्यों करें इसलिए मैं Android लवर हूँ एक तरह से कह सकते हैं कि आपके Android बहुत सारे पैसे बचवा देता है यार और एक premium चीज इस phone को देखके मुझे क्या लगी इसकी look सबसे पारा तो मुझे इसके camera का जो concept था वो काफी पसंद आया त्री डोट्स वाला जैसे Samsung A50 में है और Moto के G31 या और भी products में है उससे कुछ अलग और color मुझे online इतना अच्छा नहीं लग रहा था बट जब ये मेरे घर आया तो मुझे काफी पसंद आया इसके उपर जो case plastic का चड़ा हुआ है वो भी company fitted आया था और दोस्तों आपी की तरह मैं भी बहुत confused था क्योंकि 12,000 में G31 भी आ जाता है और या इससे सस्ते और भी कंपनियों के आ जाते है तो मैंने का 15,000 क्यों घर चे जाए क्यों घर चे जाए सबसे पहले तो मैं आपको बता दिया लुक में यह उन सबसे बेटर है इसमें है एक fingerprint जो की on screen है और बहुत fast चलता है इंटरफेस इसका near Google stock Android वाला है थोड़ा सा मैं Android 12 से परिशान हूँ Android 12 पे चलता है 13 की update यह आपको देगा परिशान इसलिए होगी और बैटर हो सकता था यह थोड़ा बहुत मुझे Lumia की याद दिलाता है Microsoft की साठगाट तो नहीं हो गई है गूगल वालों से खेर ऐसा तो नहीं है और moderate और simple user इसको बहुत प्यार से यूज़ कर सकता है बहुत अच्छे अच्छे इसमें customization है हर एक चीज़ का रंग ढंग सब कुछ आप इसमें बदल सकते हैं और इस चीज़ से बिलकुल modern phone बन जाता है और इसकी customization के लिए और इसका interface के लिए इसको मैंने pass कर दिया दूसरी बात मैंने Moto ही क्यों खरीदा अब बात करते हैं जो इसके पीछे भाई साब है ये Moto G72 है और ये है Moto G5 Plus जो की 2017 का product है आज तक बिलकुल ठीक चल रहा है ये भी एक आपको Google Stock Android का ही interface देता है Near Stock Android, not total और ये आज तक बिलकुल ठीक चल रहा है इसके camera से भी लोग बहुत खुश नहीं थे जैसे इसके camera से भी लोग बहुत खुश नहीं है बट स्टिल मैं कोई professional photographer नहीं हूँ उसके बाब जो बहुत अच्छी तस्वीरे ले लेता हूँ और क्यूंकि मैं Moto user रह चुका हूँ तो मुझे इसकी ठोस पन ने इसकी durability ने बहुत बहुत impress किया था इसलिए Moto का मैं पक्का फैन मन गया आज तक इस phone ने मेरा 500 रवे का घर चाग रहा है वो भी इसका jack बदला था हाँ Moto के आपको जो parts है वो इतनी असानी से नहीं मिलते हैं खासकर back cover and all बट जो ये jack वगएरा होते हैं ये तो normal पुराने वाला jack है या camera का lens है या sim tray है या आपको असानी से online मिल जाते हैं 500 रपे कभी कभी ज़ादा खर्षने बढ़ते हैं बट phone ने कभी भी hardware और software में issue नहीं दिया camera से मैंने पहले बताए इसके camera से भी लोग खुश नहीं थे और इसके camera से भी लोग खुश नहीं है अब इसको देते हैं अराम तो अगर आप एक अच्छे फोटोग्राफर हैं आप एक अच्छी खासी फोटो इसमें ले सकते हैं ये कुछ तस्वीरे हैं जो मैं आपके साथ share करता हूँ जो मैंने इसी phone से ली है फोन नेते वक्त हम प्रोसेसर्स के बारे में जरूर सोचते हैं तो मैंने सोचा कि ये स्नैप ड्रैगन नहीं है और जो इससे पुराने वाला वर्जन है मोटो का वो स्नैप ड्रैगन था 680 और ये है MediaTek Helio G99 बट मैंने जब MediaTek के बारे में G99 के बारे में खास कर पड़ा तो मुझे वो ठीक लगा MediaTek स्नैप ड्रैगन से हलका हो सकता है बट जो इसका G99 प्रोसेसर है वो काफी अच्छा है याद रखिएगा मैंने फोन वैसे gaming वेगरे के लिया है मैंने moderate यूज करने के लिया है बट मैंने इसको इसलिए चूस किया अगर कलको मैं इसको heavy usage भी यूज करने लगा इस पे तो ये बहुत अराम से उसमें सक्षम उतरेगा इसको मैं 15 जनवरी से यूज़ कर रहा हूँ performance wise आपको निराश नहीं करेगा इसकी storage 128 GB है RAM 6 GB है तो मुझे कोई memory card डालने की भी ज़रूरत इसमें है नहीं dual sim मैं यूज़ कर सकता हूँ easily क्योंकि मैं external storage का यूज़ नहीं कर रहा याद रखिएगा अगर आपको external card डालना है तो आप AKCM यूज़ कर सकते है इसमें ये थोड़ा सा draw बागी दोस्तों आपकी phone से बहुत अलग-अलग demand हो सकती है आप चाहते हैं एक phone का rocket बना के NASA की तरह यातरा भी करें मेरी ऐसी कोई किसी phone से demand नहीं होती मेरे साब से 15,000 का phone आपकी सारी अगर चीज़े पूरी करना है तो आपको ज़ादा कुछ नहीं सोचना चाहिए इससे पहले मैं Samsung A50 उस करता हूँ वो है AMOLED डिस्प्ले ये है P.OLED डिस्प्ले P.OLED डिस्प्ले प्लास्टिक ओलेड है AMOLED डिस्प्ले आपको बेजल्स कम मिलते है AMOLED डिस्प्ले में थोड़े जादा मिलते है पर दोनों में कोई जमीन आस्मान का फरक नहीं है आपको P.OLED और AMOLED डोनों ही इंप्रेस करेगी आई एक बरस का YouTube भी आपको यूज करके दिखाऊं ताकि आप जान पाए कि वीडियो कैसी है पाता नहीं कि सिंगर गाना चल गया है बट कोई नहीं चलने देते हैं उसको स्पीकर का भी अंदाज लगा लिजिए और आपको ये 33 वाट का चार्जर मिलता है जिसकी चार्जिंग बहुत कुक है डेट घंटा ये फोन चार्ज होने के बाद दो दिन अराम से निकालता है मॉडरेट यूजर 5000 mAh की बैटरी है दिक्कत कोई होनने वाली 13 की अपडेट मिलेगी ही मिलेगी Android है तो कोई भी थर्ट पार्ट याप भी आप इसमें राम से यूज़ कर सकते हैं कैमरे के लिए इतना से कंप्रोमाईस आप कर सकते हैं और अगर 5G के साथ कंप्रोमाईस कर सकते हैं तो 15000 में यह बहुत बढ़ी अफोन है अपने रेट को बिल्कुल जस्टिफाइ करता है इसलिए इसका रिव्यू मैं पॉजटिव देता हूँ खाली टीम की टीम मैं इसको बिल्कुल पॉजटिव रिव्यू देता हूँ अगर आप इसको लेना चाते हैं याद रखिएगा 2023 है पहला महीना गुज़र चुका है अगर तो सोच रहे हैं कोई नई चीज़ आएगी तो वेट भी कर सकते हैं बाकि मोटरोला भी कोई बड़ा मोडल तो नहीं निकाल रहा काफी नई चीज़ आ रही है बाट अभी भी इसका मुकाबले की कोई भी चीज़ आनाउंस तो नहीं हुए है तो वेट कर सकते हैं और अगर आप प्रो मोटो फैन है तो ये फोन आपके लिए है अगर आप बैसे कोई एपल का फोन या पचास साट जार का एक लाग का फोन यूज़ कर रहे हैं और आपको सेकेंडरी फोन चाहिए उसके लिए भी बेस्ट है अगर आपको मदर या फादर के लिए गिफ्ट करना है उसके लिए भी बेस्ट है माइक्रो मैक्स ब्लैक बेरिस सारी उस कर चुका हूँ फोन यूजर के उपर होता है बाकि जो रिव्यूर्स आपको बार बार दिखाते हैं बड़ा डासूफ होना गया बड़ा डासूफ होना गया तो ऐसा कुछ नहीं होता है वह वह वाली बात है मीडिया में घडे को बाब बनाया जाता है आप ना बनाया करें क्योंकि आप हमारे समझदार सब्सक्राइबर है यह था मोटो जी सैंट डू का एक असली दिल्चस्प रिव्यू घरेलो रिव्यू अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना तो आज बहुत अच्छी तरह हमने तारूफ करा है आपका मोटो जी सैंट टू से यूजर एक्स्पिरिंस दिया जो की पॉजिटिव है इस फोन को मैं अभी तक देता हूँ पाँच में से सारे चारंक बहुत बढ़ी आफोन है अबढ़ी आफ। झाल